जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अगर आप indian army फिर टी army में भर्ती होना चाहते हो तो यहाँ पर आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बहुत बड़ा बदलाव कर दिया, क्योंकि बहुत सारे दोस्त बार बार कमेंट करते रहते हैं कि सर मेरे टेंथ में इतने परसेंट है, क्या मैं सोल्जर जीडी में भर्ती हो पाऊंगा, क्या सोल्जर जीडी के लिए टेंथ में 45% और सभी सब्जेक्ट में 33% होने जरूरी है। वही बात करें तो क्लर्क में भी ट्वेल्थ में मेरे सर 80% है और टेंथ में मेरे 50% से कम है, क्या मैं क्लर्क की भर्ती देख सकता हूँ, क्या टेक्निकल में एजुकेशन क्वालिफिकेशन में क्या इस बार बड़ा बदलाव कर दिया गया है। दोस्तों इन वीडियो को देखने के बाद में आपके सारे के सारे डाउट्स है वो क्लियर होने वाले, चाहे आप सोल्जर जीडी, ट्रेडमैन, टेक्निकल या नर्सिंग असिस्टेंट किसी में भर्ती हो, आपके लिए दोस्तों ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण सेना भर्ती से रिलेटेड अपडेट आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों सारी जानकारी मैं आपको बताया, उससे पहले अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हर प्रकार की रिक्रूटमेंट रैली की अपडेट भी आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। साथ में आप जिस राज्य से बिलोंग करते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी हमें जरूर बताएं ताकि आपके राज्य की भी कोई भी रिक्रूटमेंट रैली या कोई भी नया बड़ा बदलाव किया जाए तो उसकी भी जानकारी भी आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो सेना का ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जो हमने ओपन कर लिया है। यहाँ पर आपके लिए जानना बेहद ही जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे दोस्त बार बार कमेंट करते रहते हैं कि सर इस बार जो सेना में बड़ा बदलाव कर किया गया है 2020 में वो सभी राज्यों में लागू होगा या नहीं। इसको लेकर आप यहाँ पर देख सकते हो, अगर आप सोल्जर जीडी के लिए भर्ती देखना चाहते हो, अगर आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर है तो ही आप सोल्जर जीडी की भर्ती देख पाओगे। दोस्तों ये भी हाइट है, कुछ राज्य और कुछ आपके केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जहां पर आपको हाइट में छूट दी जाती है, जैसा कि नॉर्थ ईस्ट के राज्य उनको हाइट में यहाँ पर सोल्जर जीडी के लिए छूट मिलती है, जबकि कुछ साउथ के भी है, क्योंकि यहाँ पर इनको अलग से रिजर्वेट मिलके सेना में हाइट में छूट दी जाती है। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं, अगर आप सोल्जर जीडी की भर्ती देख रहे हो तो आपकी टेंथ, जी हाँ दोस्तों टेंथ आप किसी भी बोर्ड से हो, चाहे आप ओपन बोर्ड से हो या किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, वो चल जाएगा, लेकिन फोर्टी फाइव पैंतालीस परसेंट आपके टेंथ में होने जरूरी है और 33% सभी सब्जेक्ट में आपके नंबर होने जरूरी है, तभी आप सोल्जर जीडी की भर्ती देख पाओगे। चाहे आपके ट्वेल्थ में 80% क्यों ना हो, अगर टेंथ में आपके 45% और सभी सब्जेक्ट में 33% नंबर नहीं है तो आप सोल्जर जीडी की भर्ती नहीं देख पाओगे। ये दोस्तों बड़ा बदलाव सेना की तरफ से किया गया, इसमें लाखों अभ्यर्थी बाहर हो चुके और वो अभ्यर्थी अब ट्रेड में जाएंगे। ट्रेड में भी बड़ा बदलाव मैं आपको दिखाने वाला हूं। उससे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं दोस्तों सोल्जर टेक्निकल की। जी हाँ दोस्तों, सोल्जर टेक्निकल की अगर बात करें तो टेक्निकल में भी अब आपके टेन प्लस टू में आपके जैसे साइंस में आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ होनी चाहिए।
और इंग्लिश में 50 परसेंट आपके नंबर होने चाहिए और सभी सब्जेक्ट में आपके 40 परसेंट नंबर होने चाहिए, तभी आप सोल्जर टेक्निकल की भर्ती देख पाओगे। वही नर्सिंग असिस्टेंट की अगर बात करें तो सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट में भी दोस्तों यहाँ पर आपके पीस जो आपकी केमिस्ट्री, बायोलॉजी और फिजिक्स के साथ में इंग्लिश में ऑल ओवर पचास परसेंट होने चाहिए और सभी सब्जेक्ट में आपके चालीस परसेंट नंबर होने चाहिए, तभी आप सोल्जर जो नर्सिंग असिस्टेंट की भर्ती देख सकते हो। दोस्तों सोल्जर आपके जो क्लर्क सॉरी सोल्जर टेक्निकल और सोल्जर आपके नर्सिंग असिस्टेंट, इन दोनों में टेंथ का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। टेंथ अगर आप पास हो और ट्वेल्थ में आपके फिफ्टी परसेंट नंबर है तो आप आराम से सोल्जर टेक्निकल और नर्सिंग असिस्टेंट में भर्ती हो सकते हो, लेकिन आपको क्लर्क में ऐसा मौका नहीं मिलेगा। अगर क्लर्क की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो सोल्जर क्लर्क स्टोर कीपर में आपके टेन प्लस टू में ten plus two exam pass होना चाहिए, चाहे वो आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस कोई सी भी स्ट्रीम से हो, लेकिन साठ परसेंट नंबर भी आपके ट्वेल्थ में होने चाहिए। साथ ही दोस्तों पचास परसेंट मार्क्स है वो सभी सब्जेक्ट में होने चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ट्वेल्थ में आपके ट्वेल्थ क्लास में आपके दोस्तों जो बुक कीपिंग या अकाउंट में से एक सब्जेक्ट होना चाहिए। साथ ही दोस्तों टेंथ में भी आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स है वो होने चाहिए, तभी आप सोल्जर क्लर्क के लिए एलिजिबल माने जाओगे, नहीं आप सोल्जर जी जो क्लर्क है उस भर्ती प्रक्रिया में शामिल नहीं हो सकते। जबकि दोस्तों यहाँ पर बात करें तो सोल्जर ट्रेड्समैन में भी यहाँ पर टेंथ में आपके परसेंटेज का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, केवल सिंपल टेंथ पास होना चाहिए, लेकिन तैंतीस परसेंट नंबर सभी सब्जेक्ट में होना चाहिए। मतलब किसी भी अभ्यर्थी के अगर वो ग्रीस लग के पास हुआ है तो वो ट्रेडमैन में भी भर्ती नहीं हो पाएगा। ये सेना की तरफ सेना की तरफ से बड़े बदलाव है वो कर दिए गए। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, साथ में आप चैनल पे नए हो तो चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। सेना भर्ती से रिलेटेड तमाम बड़ी खबरें आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। साथ में अपने राज्य का नाम भी जरूर कमेंट कर दे ताकि आपके राज्य की भी recruitment रैली की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।